Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मखाना बर्फ़ी की रेसिपी। ये देखिए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले नीचे दिए गए सब्सक्राइब के लाल बटन को क्लिक करें, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें, बिल्कुल फ्री है ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, फ्लेम मीडियम रखेंगे, इसमें डालेंगे दो कप मखाना। ये 250 फिफ्टी का कप है और वज़न से ये मखाना है 36 ग्राम। इन्हें फॉक्स नट या लोटस सीड्स भी कहते हैं। ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। तो इन्हें मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक रोस्ट करेंगे। मैं इन्हें ड्राई रोस्ट कर रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें देसी घी में भी रोस्ट कर सकते हैं, बट ये बहुत ही जल्दी देसी घी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए तोड़ के देखेंगे, ये देखिए कितने क्रंची हो चुके हैं ये। तो अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इन्हें एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इससे ज़्यादा हम इन्हें रोस्ट नहीं करेंगे, बाद में हम इन्हें ग्राइंड करेंगे। तो अब हम सेम कढ़ाई में डालेंगे एक छोटा चम्मच देसी घी। देसी घी को मेल्ट होने देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पर। अब हम डालेंगे वन फोर्थ कप काजू, वज़न से ये थर्टी ग्राम है। काजुओं को हम देसी घी में इसलिए रोस्ट कर रहे हैं ताकि इनका फ्लेवर बढ़ जाए। घी में रोस्ट करने से इनका फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है। हल्का पिंक कलर आने तक रोस्ट कर लिया हमने इन्हें। तो अब हम इन्हें सेम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिसमें हमने मखाने डाले थे। अब काजू को और मखाने को बाद में हम ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे। अब सेम कढ़ाई में हम डालेंगे आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे नारियल का बुरादा या कोकोनट पाउडर भी कहते हैं। वज़न से ये सेवेंटी ग्राम है। अब लो फ्लेम पर दो मिनट तक मैंने इन्हें इसे रोस्ट कर लिया है। तो अब हम इसे एक अलग से बोल में निकाल लेते हैं क्योंकि हमने इसे ग्राइंड नहीं करना है। ये देखिए इस तरह से निकाल लेंगे और मखाने को और काजू को मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए ये कोकोनट पाउडर और इसको मखाने के पाउडर को अलग से रख लेते हैं साइड में। अब सेम कढ़ाई में हम डालेंगे डेढ़ कप दूध। कच्चा या उबला हुआ आप कोई भी दूध ले सकते हैं, ये मैं कच्चा दूध ले रही हूँ। फुल फैट मिल्क लेंगे तो बहुत बढ़िया टेस्ट आता है बर्फ़ी में। इसे बॉयल होने देंगे अच्छे से। फ्लेम मैंने मीडियम रखी है। इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है, ये दूध और भी गाढ़ा हो जाएगा और बर्फ़ी में खोए जैसा टेस्ट आएगा। तो अगर आप नहीं डालना चाहते तो दूध को और अच्छे से बॉयल करके इसे गाढ़ा कर लें। ये देखिए दूध में अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा बर्फ़ी में। साइड्स को भी स्क्रेप करते रहेंगे। ये देखिए दूध अब अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। हमने ये देखिए को ये मखानों को पीस कर उसका पाउडर बना लिया है।
दूध को भी उबलते हुए तीन चार मिनट हो चुके हैं और ये काफ़ी गाढ़ा सा हो गया है। थोड़ी देर और बॉईल करेंगे इसे ताकि ये थोड़ा सा और रिड्यूस होके थोड़े कम रह जाए इसकी क्वांटिटी। इसमें वन थर्ड कप चीनी डालेंगे, ये सिक्सटी फोर ग्राम है। अगर छोटे चम्मच से मेजर करें तो ये नौ छोटे चम्मच चीनी है, नाइन टीस्पून। चीनी को घुलने देंगे इसमें। फ्लेम मैंने मीडियम रखी थी, अब लो कर देंगे। अब इसमें धीरे धीरे हमने जो रोस्ट करके कोकोनट पाउडर रखा था वो डालकर इसमें मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत जल्दी दूध को एब्जॉर्ब कर लेता है तो हम इसमें मखाने और काजू का पाउडर भी डाल देंगे, जिसे हमने ग्राइंड करके अलग से रख दिया था। अब मैं स्पैचुला ले लेती हूँ, इससे अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा है तो हम फ्लेम लो ही रखेंगे और लो फ्लेम पर अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। एक से दो मिनट तक हम तब तक इसे मिक्स करते रहेंगे जब तक ये इस तरह से एक डो फॉर्म में ना आ जाए। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। इसमें एक छोटा चम्मच देसी घी ऐड करेंगे, इससे बर्फ़ी का टेस्ट भी बढ़ जाएगा और ये इस तरह से इसमें बहुत बढ़िया शाइन भी आ जाएगी। ये देखिए, अब ये इस तरह से एक डो फॉर्म में आ गया और अच्छे से इसने कढ़ाई को भी छोड़ दिया इस मिक्स ने। तो अब हम इसे सेट होने के लिए क्या करेंगे, एक ट्रे या कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे एक कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए, इस कंटेनर में मैंने एक बटर पेपर लगा के घी से ग्रीस कर लिया। आप चाहें तो एक स्टील की प्लेट भी ले सकते हैं, उसे अच्छे से घी से ग्रीस कर लें और इस तरह से ये हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से निकाल लेंगे। अब हम क्या करेंगे, स्पैचुला से इवनली स्प्रेड कर देंगे इस तरह से चारों तरफ और स्मूथ कर लेंगे स्पैचुला से इस तरह से। ये देखिए, ये मैंने अच्छे से इसे स्मूथ कर लिया। अब ऊपर से हम थोड़े से पिस्ता डालेंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें काजू या बादाम भी डाल सकते हैं। पिस्ता देखने में अच्छा लगता है इसलिए मैं पिस्ता डाल रही हूँ। अब अच्छे से स्पैचुला से इस तरह से प्रेस कर देंगे, ये बहुत ही जल्दी सेट हो जाती है। तो हम इसे काउंटर टॉप पर ही इस तरह से छोड़ देंगे एक घंटे के लिए। ये देखिए, एक घंटा हो चुका है, बर्फ़ी अच्छे से सेट हो गई है। तो इसे बाहर निकाल लेते हैं। इसे बाहर निकाल कर कट कर लेते हैं। तो इसे आप चाहें तो स्क्वायर पीसेस में कट करें या डायमंड शेप में भी कट कर सकते हैं। तो अपनी चॉइस के बड़े या छोटे पीसेस में आप इसे कट कर लें। ये देखिए, मैं इसे छोटे-छोटे स्क्वायर पीसेस में इस तरह से कट कर रही हूँ। ये बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी बनकर तैयार होती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। और ये देखिए कितनी जल्दी बनकर ये तैयार हो गई।
तो एक पीस मैं निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया बनी है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। आपको ये बर्फ़ी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताएँ। आप सभी जानते हैं कि मखाने हमारी सेहत के लिए कितने फ़ायदेमंद हैं और ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट कर सकते, करते हैं। आप ज़रूर इस रेसिपी को घर पर ट्राई करें। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया मखाने की बर्फ़ी हमारी बनकर तैयार है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में लिखकर बताएँ। Thanks for watching.